नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल VISHNU A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज मैं लेकर आया हूं आप लोगों के लिए important english word. जी हां, अंग्रेजी बोलने के लिए कुछ महत्वपूर्ण शब्द लेकर आया हूं जो कि बेसिक से थोड़ा हटके है, आप लोगों को भी ये नया लगेगा। और साथ ही मैंने इसका सेंटेंस में यूज़ भी किया है, वाक्यों में प्रयोग किया है, ताकि आपको समझने में आसानी हो और समझ आ सके कहाँ पर इनका प्रयोग किया जाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कर देंगे वीडियो को लाइक। पहला वर्ड देखते हैं कौन सा है। सबसे पहला वर्ड हम लेते हैं ब्लंट। ब्लंट यानी होता है बातूनी, जो बहुत ज़्यादा बात करते हैं उसे ब्लंट कहा जाता है। शी इज़ वेरी ब्लंट, वह बहुत बातूनी है। ठीक है, इस प्रकार से हमें यूज़ करना है। बहुत सारी चीज़ों में, बहुत सारे वाक्यों में इसका आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं गेट बैक। गेट बैक का मतलब होता है वापस जाना या फिर पीछे हटना। देखते हैं get back to your seat, अपनी सीट पर वापस जाओ। Get back to your seat, ठीक है, क्लियर हो गया, वापस जाना। नेक्स्ट देखते हैं रन आफ्टर। रन आफ्टर का मतलब होता है पीछे लगना या किसी के पीछे दौड़ना। डोंट रन आफ्टर मनी, पैसे के पीछे मत भागो या पीछे के, या सॉरी, या पैसे के पीछे मत दौड़ो। इस प्रकार से रन आफ्टर का मतलब होता है पीछे लगना या फिर पीछे दौड़ना। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है कट इन। कट इन का मतलब होता है बीच में टोकना या फिर बात काटना। तो इसका सेंटेंस में यूज देखते हैं, don't cut in while I am talking, जब मैं बात कर रहा हूं बीच में मत टोको। ठीक है, बात काटना है फिर बात टोकने को कट इन कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं स्टबन। स्टबन का मतलब होता है जिद्दी। ठीक है, my nephew is too stubborn, मेरा भतीजा बहुत जिद्दी है। अब सेंटेंस कोई सा भी आप चेंज कर सकते हो, ये आपको समझाने के लिए मैंने बताया था। स्टबन यानी होता है जिद्दी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है स्लेविश। स्लेविश का मतलब होता है कमीना या फिर नीच। अवॉइड स्लेविश फ्रेंड, कमीने दोस्तों से बचकर रहें। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट है स्नीचर। स्नीचर का मतलब होता है चुगलखोर, चुगली करने वाला। My friend is a snitcher, मेरी दोस्त चुगलखोर है। बहुत लोग रहते हैं बात को इधर का उधर करते हैं, उसे चुगली करना बोलते हैं, वही है स्नीचर। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट है क्लमजी। क्लमजी का मतलब होता है अनाड़ी या फिर उद्दंड। ही इज टू क्लमजी, वह बहुत अनाड़ी है। नेक्स्ट वर्ड वॉट एवर। वॉट एवर का मतलब होता है जो भी हो, कुछ भी हो। Do whatever you want, ठीक है, do what ever you want, इसका मतलब तुम जो भी चाहो वो करो। आपने देखा होगा बिग बॉस वगैरह में सलमान खान ऐसे ही बोलता है, do what ever you want, यानी कि तुम जो भी चाहो वो करो। नेक्स्ट देखते हैं फील लाइक, फील लाइक का मतलब होता है मन कर रहा है। जैसे कि आई फील लाइक ईटिंग, मुझे खाने का मन कर रहा है। आई फील लाइक डांसिंग, मुझे नाचने का मन कर रहा है। इस प्रकार से बहुत सारे सेंटेंस और भी बन सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं ग्रेजुअली, इसे ग्रेजुअली पढ़ेंगे। ग्रेजुअली यानी धीरे धीरे। The train gained speed gradually, train ने धीरे धीरे गति प्राप्त की, ठीक है। तो ग्रेजुअली यानी धीरे धीरे, और भी बहुत सारे सेंटेंस में इसका यूज होता है। नेक्स्ट देखते हैं मे बी, मे बी यानी होता है शायद। Maybe that was the problem, शायद यही समस्या थी, ठीक है। मे बी यानी होता है शायद। नेक्स्ट देखते हैं एटलीस्ट, एटलीस्ट का मतलब होता है कम से कम। At least eat some fruits, कम से कम कुछ फल खा लो। एटलीस्ट यानी कम से कम। नेक्स्ट है नॉट नाउ, यानी अभी नहीं। Those days are not now, वो दिन अब नहीं रहे, ठीक है, अभी नहीं रहे या फिर अब नहीं रहे, तो नॉट नाउ यानी अभी नहीं, ठीक है। तो ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट english words जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे spoken english में, या फिर आप रीडिंग करते हैं या फिर राइटिंग करते हैं तो बहुत ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। इस प्रकार से और भी यदि आप चाहते हैं words लेकर आओ तो प्लीज़ कमेंट करेंगे कि सर आप ऐसे और भी words लेकर आइए, तो ज़रूर मैं लेकर आऊँगा। आज की क्लास कैसे लगी कमेंट करेंगे, थोड़ी भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।